बिना तेल और मसाले की सब्ज़ी बनाना आप जान जाएँगे तो अब आप इसी तरह से बनाएँगे क्योंकि बिना तेल और मसाले का सब्ज़ी इतना टेस्टी तो बन ही नहीं सकता। आप फिर हमसे पूछेंगे कि आप ऐसे कैसे सब्ज़ी बना सकती हैं तो आपको हम दिखा रहे हैं बिना तेल और बिना मसाले का सब्ज़ी बनाना। तो पहले प्याज और आलू को कट कर लेंगे। पहले मैं आपको दिखा देती हूँ दो आलू और प्याज कट करके कि किस शेप में आपको कट करना है। आलू को छील लेंगे और आलू को बीच के भागों से कट कर लेंगे और फिर इसे तीन भागों में कट करके छोटे छोटे पीस में कट कर लेना है। और प्याज को इस तरह से कट करना है जिस तरह से आप मंचूरियन में देखते होंगे चार भागों में बड़े बड़े पीस में रहता है, उसी तरह से आपको कट कर लेना है प्याज को। और इसे पानी में अच्छी तरह से धो लेंगे। आलू बिल्कुल छोटे छोटे पीस में रहना चाहिए, इस तरह से तीन भागों में करके छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर देंगे। और फिर लेंगे एक कप चना का दाल। चना के दाल को भिगो कर रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए पानी में, ताकि ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाए। और इसे एक साइड में रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए और तब तक फिर लेंगे एक कुकर। कुकर में आलू और प्याज की जो सब्ज़ियाँ काट के रखे थे उसे डाल देना है और इसमें कोई भी तेल वेल वगैरह नहीं डालना है। पहले आप प्याज और आलू जो कट किए थे उसे कुकर में डाल देना है। ये सब्ज़ी आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करके हमको बताइएगा कि सब्ज़ी कैसे लगी, क्योंकि पहले तो आपको कन्फ्यूज़न हो गई कि बिना मसालों, बिना तेल की सब्ज़ी कैसी लगेगी, ये तो कुछ अजीब सा लग रहा है ना। तो आप पहले एक बार ट्राई करिएगा, ट्राई करने के बाद हमें ज़रूर बताइएगा। और आपको पसंद नहीं आए तो आप ये भी हमें बताइएगा, इसमें कोई ये नहीं है कि पसंद आए ना आए, तो आप दोनों बता सकते हैं। और फिर कुकर में चना का दाल डाल देना है पंद्रह मिनट बाद जो भींग कर रखे थे। और फिर इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर अपने अनुसार डालिएगा। और फिर एक चम्मच डालेंगे sabji masala और एक चम्मच डालेंगे meat masala और एक चम्मच डालना है धनिया पाउडर। इन सारी चीज़ों को डालेंगे और इन सारी चीज़ों को डालने के बाद डालना है soya sauce. Soya sauce जिस soya sauce Manchurian में जिसका उपयोग किया जाता है, आप soya sauce ले लेंगे। soya sauce को दो चम्मच डालना है इसमें। मेरा सबसे खास ट्रिक यही था soya sauce. Soya sauce से आपकी सब्ज़ी काफ़ी कलरफुल बनेगी और टेस्ट बनेगी और आपको कोई भी तेल मसाला डालने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये हाँ इसे सिर्फ दो या तीन चम्मच डाल लेना है और इसमें आधा छोटी कटोरी पानी डालकर और कुकर को बंद करके एक सीटी तक सिर्फ लगाना है। जब ये एक सीटी दे देगा तो फिर गैस को बंद कर देना है। तो फिर आपकी ये टेस्टी सी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। या आप इसे एक बार इस तरह से ट्राई ज़रूर करिएगा जिस तरह से आपको हम बताए हैं। और इसमें सिर्फ दो तीन चम्मच soya sauce डालेंगे, आपका सब्ज़ी बिल्कुल कलरफुल हो जाएगा। आपको इसमें ढेर सारा लाल मिर्च का पाउडर, मसाला नहीं डालना पड़ेगा, उससे काफ़ी टेस्टी बन जाती हैं। तो जब ये एक सीटी दे देगा तो फिर कुछ देर के बाद इसे खोल देना है और लीजिए ये सब्ज़ी तैयार है। आप खुद देख सकते हैं कितना आसानी से इसका कलर कितना अच्छा बना है और ये सिर्फ़ दिखने में ही नहीं, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगेगा। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर हमें बताइएगा कि ये आपको सब्ज़ी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।